Redmi Note 5 Pro के लिए DerpFest का जैसे कि फर्स्ट बिल्ड आ गया है Android 12 का, ये ऑफिशियल बिल्ड है। तब देखते हैं इसके अंदर हमें क्या कुछ मिलने वाला है, कौन-कौन से बग्स देखने को मिल जाते हैं और कौन-कौन से फीचर है, क्योंकि इसके DerpFest के जो कस्टमाइजेशन है वो यहाँ पे ऐड की गई है फर्स्ट बिल्ड के अंदर में ही। तो कस्टमाइजेशन में फ़िलहाल तो ऐसी कोई कमी नहीं मिलने वाली, कस्टमाइजेशन काफ़ी है, लेकिन परफॉर्मेंस, बैटरी, इन सभी के बारे में भी हम बात करेंगे और इंस्टॉलेशन भी है वीडियो में, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करिएगा। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अबाउट फ़ोन से। यहाँ पे जो है एंड्रॉयड वर्जन दिया गया है, ऊपर आपको DerpFest का लोगो मिल जाता है, प्लेटफॉर्म वर्जन जो कि हमारा एंड्रॉयड वर्जन 12 है, और फिर यहाँ पे DerpFest वर्जन भी 12 मिलता है, ऑफिशियल बिल्ड है, मेंटेनेंस नेम नीचे मिल जाता है, सिक्योरिटी पैच नवंबर 2021 की लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच है, और इसके अंदर जो कर्नल है, कर्नल थोड़ा सा यहाँ पे आगे चाइनीज़ टाइप में भी लिखा है, जापानीज टाइप में, लेकिन यहाँ पे जो है नीचे अगर आप देखोगे गैंग का पार्क इस तरीके से जो है वो 12 वर्जन कर्नल मिलता है, बाकी सेलेनेक्स इन्फोर्सिंग है। एंड यहाँ पे हमारा जो नेटवर्क एंड इंटरनेट है, इसके अंदर आपका wifi plus hotspot same time पे आप यूज़ कर पाओगे। हॉटस्पॉट के अंदर कोई भी दिक्कत नहीं, अच्छे तरीके से काम कर रहा है, तो यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं है। कनेक्टेड डिवाइस के अंदर जाते हैं तो कास्ट जो है फर्स्ट टाइम में ही कनेक्ट हो गया है, तो बिल्कुल इस तरीके से काम कर रहा है, तो यहाँ पे भी हमें प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली है। ऐप्स के अंदर जाते हैं तो यहाँ पे फिर देखने को मिलता है डिफ़ॉल्ट ऐप्स, जिसके अंदर आपका यहाँ पे DerpFest का ही लॉन्चर देखने को मिल जाता है, जो कि आपको दिखा देते हैं। तो ये कुछ इस तरीके से जो है देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो now playing का भी दिया गया है, और यहीं पे जो है आपका डबल टैप जेस्चर भी है, रिसेंट टैप ऑप्सिटी भी आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलेगी लॉन्चर पे। वहीं अगर हम यहाँ पे बैक करते हैं तो नीचे फिर असिस्टेंट दिया गया है, जो कि ओके गूगल इसका काम करता है, तो आप आराम से यहाँ पे यूज़ कर पाओगे। ओके गूगल को भी यहाँ पे आपको दिक्कत नहीं आएगी। और DerpFest स्पेस में अगर हम यहाँ पे चलते हैं डर्फ स्पेस में, तो ये पूरी कस्टमाइजेशन है जो कि यहाँ पे मिलने वाली है। तो स्टार्ट करते हैं हम स्टेटस बार से, जिसमें आपको सबसे पहले मिलता है बैटरी सेटिंग्स, जिसमें बैटरी स्टाइल आप यहाँ पे चेंज कर पाओगे, बैटरी परसेंटेज इनेबल करने के लिए दिया गया है, और नीचे पे बैटरी बार लोकेशन भी आपको मिल जाता है। यहाँ पे कैरियर लेवल दिया गया, यानी कि अगर आप कुछ भी लिखते हो तो अपने स्टेटस बार या फिर लॉक स्क्रीन पे ऊपर आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ से आप जो है वॉच भी कर सकते हो, दोनों जगह शो करे, आप देख सकते हो जैसे कि ये शो कर रहा है। और फिर यहाँ पे क्लॉक एंड डेट की सेटिंग्स हो गई जो कि आपको मिल जाती है। स्टेटस बार आइटम्स हो गया, यानी कि आइकन्स हो गए आपके यहाँ पे, जो कि आप स्टेटस बार पे इनेबल डिसेबल कर सकते हो। और फिर यहाँ पे आपका ट्रैफिक इंडिकेटर हो गया, इंटरनेट स्पीड आप इनेबल कर पाओगे इससे। मिसलेनियस के अंदर आपको DerpFest का लोगो मिल जाता है, फोर जी आइकन हो गया, वोल्टी आइकन आप उसके अंदर काफ़ी मिलते हैं, तो आप यहाँ पे चेंज कर पाओगे। रोमिंग इंडिकेटर हो गया, स्मॉल मोबाइल टाइप आइकन हो गया, सो कॉल स्ट्रेंथ आइकन हो गया, नीचे ब्राइटनेस कंट्रोल हो गया, स्टेटस बार पे ड्रैग करके जो करते हैं वो वाला।
और क्यूएस पैनल में अगर हम यहाँ पे चलते हैं तो वाइब्रेट ऑन टच मिल जाता है, edit icon and service icon मिल जाता है, जो कि बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा था। यहाँ पे भी आपको दिक्कत फिलहाल नहीं मिलने वाली है। नीचे बैटरी एस्टिमेट टाइम मिल जाता है, क्यूएस फूटर हो गया, स्मार्ट पुल डाउन देखने को मिल जाता है। और नीचे में यहाँ पे आपको require unlocking to use sensitive tiles भी देखने को मिल जाता है, जो कि आस्क करेगा रिक्वायर आपका अनलॉकिंग के टाइम पे। नीचे फिर ब्राइटनेस के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, जिसमें आपका ऑटो ब्राइटनेस भी दिया हुआ है इसके अंदर में, और ब्राइटनेस के आपके वही बॉटम पे सेट करने वाले ये सब जो है मिल जाएंगे। नीचे फिर एनिमेशन आपको मिल जाते हैं। वहीं लॉक स्क्रीन में जाओगे तो लॉक स्क्रीन में आपको सबसे पहले शॉर्टकट के लिए दिया गया है, एंड लॉक स्क्रीन यूआई हो गया, जिसमें आपका सक्सेस वाइब्रेशन हो गया और एरर वाइब्रेशन देखने को मिलेगा फिंगरप्रिंट के। चार्जिंग इन्फो है, मीडिया आर्ट मिल जाता है, म्यूजिक विजुअलाइजर भी आपको यहीं पे मिल जाएगा लॉक स्क्रीन के यूआई के अंदर में। फिर यहाँ पे सिस्टम है, जिसके अंदर कस्टमाइजेशन में आपको यूज़ कस्टम कलर देखने को मिल जाता है, जो कि अभी Android 12 में सभी में ज़्यादातर आप देखने को मिलता है। तो ये मिल जाता है, जिसमें आप कस्टम कलर चूज़ कर पाओगे, उसमें एडजस्ट कर पाओगे कैसा आपको रखना हो कलर, वो आप यहाँ से जो है एडजस्ट कर पाओगे। बाकी फिर आपका यहाँ पे जनरल सेटिंग्स है, जिसमें टोस्ट ऐप आइकन है, चार्जिंग एनिमेशन मिल जाता है, और यहाँ पे अलर्ट स्लाइडर नोटिफिकेशन देखने को ये मिल जाएगा। तो ये पूरी कस्टमाइजेशन है जो कि हमें डर्फ स्पेस में मिल जाता है। नोटिफिकेशन में जाओगे तो नोटिफिकेशन हिस्ट्री है, बबल नोटिफिकेशन फिलहाल हमें देखने को अभी नहीं मिलता काम करता हुआ। बाकी फिर नीचे आपको एनोइंग नोटिफिकेशन मिल जाता है, नोटिफिकेशन लॉग देखने को मिल जाता है, डू नॉट डिस्टर्ब है, ब्लिंक लाइट हो गया, इनहेंस नोटिफिकेशन। तो ये सारी चीज़ें आपको जो है नोटिफिकेशन की सेटिंग्स में मिल जाएगा। और अगर आप जाते हो यहाँ पे बैटरी के अंदर में तो बैटरी यूजर्स देखने को मिल जाएगा। फिर उसके नीचे हमारा बैटरी सेवर है, और यहाँ पे फिर एडेप्टिव बैटरी भी देखने को मिल जाता है, और यहाँ पे लो बैटरी लाइट भी देखने को आपको मिल जाएगा। तो ये पूरी सेटिंग्स है जो कि हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। वहीं अगर मैं बात करूँ बैटरी बैकअप के बारे में तो टू आवर फिफ्टी परसेंट ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद सेवेंटी थ्री परसेंट बैटरी हमारी यहाँ पे बची है। अगर टू आवर फुल ब्राइटनेस के हिसाब से बताऊँ तो करीब आपका फिफ्टी नाइन सिक्सटी के करीब आपको मिल जाएगा। फिर यहाँ पे हम जब बात करें स्टोरेज की, तो स्टोरेज यानी कि अगर आप एस डी कार्ड यूज़ करते हो तो यूज़ कर पाओगे किसी भी रिकवरी के साथ, कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं है। साउंड में चलते हैं तो फिर साउंड के अंदर आपका यहाँ पे जो है link ring and notification volume मिल जाता है, इंक्रीज रिंग वॉल्यूम भी देखने को मिल जाएगा। नीचे में डू नॉट डिस्टर्ब भी दिया गया है और लाइव कैप्शन भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। मीडिया के लिए भी दिया गया है, जो कि मीडिया पूरा सेम ही रहेगा, सभी का सेम ही है। और फिर नीचे अदर साउंड एंड वाइब्रेशन की पूरी सेटिंग्स आपको जो है यहाँ पे मिल जाती है। टच वाइब्रेशन और vibrate to indicate call status है, स्क्रीनशॉट साउंड हो, जो कि सभी अच्छे से काम कर रहे हैं, इनमें कोई दिक्कत नहीं। डिस्प्ले में जाओगे तो ऑटो ब्राइटनेस काम कर रहा है। लाइव डिस्प्ले के अंदर आपको कलर प्रोफाइल भी इसके अंदर मिल जाता है, जो कि कलर प्रोफाइल आप चूज़ कर पाओगे। हल्का येलो येलो सा रहे तो आप यहाँ पे इस तरीके से चूज़ कर पाओगे। और कलर जो कि कैलिब्रेशन भी आपको मिल जाता है, यहाँ पे पिक्चर एडजस्टमेंट भी नीचे मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो है अच्छे से काम करे, तो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना। लॉक स्क्रीन के अंदर जाओगे तो यहाँ पे फिर आपको screen back screen for notification है और एडवांस सेटिंग जो कि एम्बिएंट डिस्प्ले की सेटिंग जो है ये आपको मिल जाती थी। ये सारी चीज़ें हैं जो कि आपको यहाँ पे मिलेंगी। और फिर स्क्रीन टाइम आउट के अंदर आपको स्क्रीन अटेंशन भी देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी सारी वीडियो में बता भी रखा हूँ इस चीज़ के बारे में। तो ये आपको मिल जाएगा। डार्क थीम है जो कि अच्छे से अप्लाई हो रहा है विदाउट एनी प्रॉब्लम। ये भी जो है आपका कुछ इस तरीके से डार्क थीम है, तो ये अप्लाई हो जाता है सभी जगह, इसमें भी कोई दिक्कत हमें नहीं है। और फिर नीचे अगर हम यहाँ पे चलते हैं तो नीचे जो है नाइट लाइट मिल जाता है, जो कि ये भी अच्छे से काम करे, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। और यहीं पे जो है सो रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है, जो कि डेवलपर ऑप्शन के अंदर है उसे देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे ये देखने को मिल रहा है इसके अंदर में। और रोटेशन काम कर रहा है, टैप टू बैक भी काम कर रहा है, और फिर बैक ऑन प्लग भी आपको वर्किंग मिल जाएगा। वॉलपेपर इन स्टाइल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे कलर चूज़ करने के लिए तो नहीं मिलता, बट यहाँ पे अगर आप वॉलपेपर चेंज करते हो तो कलर आपका वॉलपेपर बेस चेंज हो जाता है। और ये कुछ वॉलपेपर्स है जो कि DerpFest के वॉलपेपर्स आपको यहाँ पे कुछ न्यू भी मिलने वाले हैं Android 12 के साथ। थीम्ड आइकन बिल्कुल इसी तरीके से अप्लाई, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और ऐप ग्रिड भी आपको यहाँ पे मिलता है, जो कि ये भी अच्छे से काम करता है, तो यहाँ पे भी दिक्कत हमें नहीं मिलती है। फिर नीचे हम चलते हैं, एसेसिबिलिटी है जैसे कि आपकी सेम रहेगी, जैसे कि बाकी मिलता है पूरी तरीके से सेम रहेगा। एक्स्ट्रा डीम आपको यहीं पे मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि मिलने वाली यहाँ पे। सिक्योरिटी के अंदर जाते हो, जैसे कि ये नॉट इनक्रिप्टेड है, तभी इनक्रिप्शन करने की कोशिश मत करना, नॉट इनक्रिप्टेड है। और यहाँ पे आपका जो है सेट कर लेते हैं फिंगरप्रिंट और फिर आपको दिखाते हैं किस तरीके से काम कर रहा है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो रिस्पॉन्स जो है काफ़ी अच्छा मिल जा रहा है, फास्ट रिस्पॉन्स है, तो यहाँ पे दिक्कत नहीं है। और पिन भी आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से इफेक्ट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और इसके अंदर और क्या है कि पिन अगर आप लगाते हो, जैसे पिन लगा रखो तो स्क्रैम्बल लेआउट भी आपको मिल जाएगा। अब स्क्रैम्बल लेआउट से क्या होता है कि आप जैसे ही इनेबल करोगे पिन की पोजीशन जो है आपके नंबर की पोजीशन जो है चेंज हो जाती है, हर बार चेंज हो जाएगी जब जब आप अनलॉक करने आओगे। तो ये पोजीशन जो है आपकी हर बार चेंज होती थी जब तक आपका इनेबल रहेगा स्क्रैम्बल लेआउट। फिर नीचे प्राइवेसी है, लोकेशन है जिसमें जीपीएस आपका काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं। सेफ्टी एंड इमरजेंसी भी यहाँ पे मिल जाता है, पासवर्ड एंड अकाउंट भी मिल जाएगा, डिजिटल वेलबींग का सपोर्ट भी हमें देखने को मिल जाता है। सिस्टम के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे फिर लाइव ट्रांसलेट मिल जाता है, जिसमें आपको लैंग्वेज को जो है डाउनलोड करना पड़ेगा और आप यहाँ पे लाइव ट्रांसलेट भी कर सकते हैं। तो ये जो है आप देख सकते हो काफ़ी सारी लैंग्वेज है, तो डाउनलोड कर लेना आप अपने हिसाब से। और फिर जेस्चर के अंदर चलते हैं तो क्विकली ओपन कैमरा है, सिस्टम नेविगेशन भी मिल जाता है। जेस्चर की सेंसिटिविटी सेटिंग्स अगर आप देखोगे तो यहाँ पे बैक हो गया, हाइट हो गया, बैक हाइट हो गया, या फिर आपको जेस्चर बार लेंथ के लिए भी दिया गया था, लेंथ भी आप बढ़ा सकते हो जेस्चर बार का। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएगी, असिस्टेंट तो आपको मिल ही जाता है। फिर नीचे two button three button navigation है, जिसमें से अगर आप थ्री बटन नेविगेशन यूज़र हो तो बिल्कुल अच्छे से यूज़ कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं आती है, बिल्कुल इसी तरीके से काम कर रहा है। और 100 मोड भी मिल जाता है, जिसको आप ऑफ ऑन करके सिंपली इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। शॉर्टकट भी आप इसका यूज़ कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं। पावर बटन पे असिस्टेंट को आप चाहो तो ऐड कर सकते हो, ये भी आपको मिल जाता है, जैसे कि सभी में है। स्वाइप टू स्क्रीनशॉट आप यहीं से इनेबल एंड डिसेबल कर पाओगे, डिलीट करने को भी ऑप्शन है और कैप्चर मोड भी आपको देखने को मिल जाएगा। फिर यहाँ पे प्लेबैक कंट्रोल है, टोगल मिल जाता है जो कि यहाँ पे टॉर्च के लिए, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएगी। नीचे फिर एडवांस रिस्टार्ट दिया गया, जो कि आप यहीं से इनेबल डिसेबल इसको भी कर पाओगे, रिस्टार्ट भी आपको मिल जाएगा एडवांस रिस्टार्ट के सेटिंग्स। बाकी टैप टू स्लीप ये भी बिल्कुल वर्किंग है, तो यहाँ पे कोई दिक्कत हमें नहीं मिलती है इसके सिस्टम के जेस्चर के अंदर में। और फिर नीचे हमें जो है टाइम के लिए मल्टीपल यूज़र रिपोर्ट, रीसेट ऑप्शन, ये सारी चीज़ें मिल जाती है। अब बात करें यहाँ पे जो कि गूगल डिस्कवर की थी, अच्छे से काम कर रहा है। और हमारा जो यहाँ पे स्टेटस बार इसके अंदर ड्रैग करते हैं तो कभी कभार लाइट लाइट सा लैग आपको मिलता है, पूरी तरीके से स्मूथ नहीं है, काफ़ी लाइट सा लैग है। बाकी फिर अगर आप जाते हो इसके एडिट में तो वही मोबाइल एंड वाईफाई टाइल्स ये सभी आपको मिल जाएगा। एम्बिएंट डिस्प्ले का, कॉफिन का, रीडिंग मोड का हो गया, साउंड का, सिंग का, ये सभी जो है टाइल्स आपको मिलेंगे। थ्री डॉट पे रीसेट का है और माइक कैमरा जैसे कि एक्सेस के लिए दिया गया है। और स्क्रीन रिकॉर्डिंग में इसी बस में देखोगे तो काफ़ी सारी सेटिंग्स जो पूरी फुल सेटिंग्स आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग की मिल जाती है इसके अंदर में, जो कि शायद तक कभी दूसरे में किसी में देखने को नहीं मिली थी Android 12 में, लेकिन यहाँ पे मिल जाता है। तो यहाँ पे अगर बात करें इसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग को लेकर के, तो अगर आप इसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखोगे तो इसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग में हल्का हल्का लैग करता है, भी नहीं कह सकते, लेकिन हाँ हल्का लैग करता है। वॉल्यूम पैनल तो आपका सेम ही रहने वाला है, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं है। वहीं अगर हम ऐप ओपनिंग की तरफ चलते हैं तो ऐप ओपनिंग है जो कि इसकी काफ़ी स्मूथ मुझे लगी है। बस कभी कभार कुछ कुछ एप्लीकेशन पे हल्का एकदम लाइट सा लैग होता है, लेकिन ज़्यादातर आपको स्मूथ ही बिल्कुल ओपन होता है। और नीचे फिर क्लियर ऑल मिल जाता है और जैसे कि स्क्रीनशॉट भी देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो ये जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है इसके रिसेंट के अंदर में। और कॉलिंग की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो इसके अंदर आपका वोल्टी काम करेगा, वीडियो कॉल काम नहीं करता। वीडियो कॉल के लिए आप ऐप यूज़ कर लेना, कोई सा भी वीडियो कॉल वाला ऐप। बाकी जो ब्लूटूथ ऑडियो है आपका, उसके अंदर मीडिया एंड कॉलिंग दोनों पे ही अच्छे से काम कर, उनमें दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। और फिर यहाँ पे कैमरा बाय डिफ़ॉल्ट आपको कैमरा गो ही देखने को मिलने वाला है। और जी कैम आप यूज़ करते हो तो इंस्टॉल कर लेना, ये अच्छे से काम कर रहा है। 8.1 जो है बिल्कुल इसी तरीके से काम कर रहा है। और जैसे कि सभी लोकेशन वाले एप्लीकेशन में ज़्यादातर में कुछ इस तरीके से लोकेशन ही मांगने वाला है, तो अप्रोक्सीमेट वाला ही दे देना इस तरीके से जब भी मांगे। एंड यहाँ पे आपका जैसे कि जी कैम के बारे में बताया, जी कैम काम कर अच्छे से। और एप्लीकेशन भी यहाँ पे जितने भी आपको ज़्यादातर लेटेस्ट ही देखने को मिल जाएंगे। जी एप्स इंक्लूडेड के साथ आता है रोम, एफ एम काम कर रहा है। और यहाँ पे जैसे कि ओके गूगल के बारे में आपको बताया, ये काम करता है। और यहाँ पे बात करें गूगल फोटो को लेकर के, तो गूगल फोटो के अंदर आपको अनलिमिटेड स्टोरेज मिल जाता है। और अगर आपको गूगल फोटो के अंदर में इरेजर चाहिए, मैजिक इरेजर पिक्सल 6 वाला, तो उसका भी वीडियो बना दिया हूँ, तो डिस्क्रिप्शन और आई बटन पे दे दूंगा। बाकी फिर जी एप्स इंक्लूडेड के साथ जैसे कि ये बिल्ड आता है। और यहाँ पे आप विजेट्स देखोगे तो ये कुछ विजेट्स आपको मिल जाते हैं, 4 विजेट्स यहाँ पे मिल जाते हैं क्लॉक के। हालांकि यहाँ पे अगर आप क्लॉक को ऐड करते हो तो एक्स्ट्रा कोई फेसेस आपको इसके अंदर में नहीं मिलता, जिसमें 5 मिलते हैं क्लॉक फेसेस उसके अंदर जो है देखने को मिलेगा। बाकी ये सारी चीज़ों के बारे में तो ऑलरेडी आपको बता ही चुका हूँ। वहीं चलते हैं प्ले स्टोर की तरफ, तो प्ले स्टोर भी इसका बिल्कुल सर्टिफाइड ही आता है। तो आपका यहाँ पे जो है प्ले स्टोर बिल्कुल सर्टिफाइड है, तो आप आराम से बैंकिंग का भी यूज़ कर पाओगे विदाउट रूट। अलग से आपको यहाँ पे रूट करके कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपका सर्टिफाइड है। एंटूटू स्कोर 1,55,639 हमें मिल रहा है, जो कि काफ़ी अच्छा स्कोर है। यहाँ पे फर्स्ट बिल्ड के अंदर स्कोर काफ़ी अच्छा है। और अब बात करें इंस्टॉलेशन के बारे में, तो सबसे पहले आप जिस भी रोम पे हो उसकी सिक्योरिटी में जाना, जैसे कि MIUI पे अगर हो तो पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर जा करके आपको उसके प्राइवेसी पे जाना है और चेक करना है कि क्या आपका रोम जो है जो आप यूज़ कर रहे हो इनक्रिप्टेड है या नहीं। क्योंकि अगर आप इनक्रिप्टेड होगे तो फिर फॉर्मेट करना पड़ेगा, तो इसलिए अपना डाटा पहले ही कॉपी कर लेना। अगर आप ASP रोम यूज़ कर रहे हो, कस्टम रोम, तो सिंपली उसके सिक्योरिटी में नीचे ही आपको मिल जाएगा, सिक्योरिटी के अंदर जाते ही तो उस पर चेक कर लेना कि इनक्रिप्टेड हो या नहीं।
चेक करने के बाद आपको सिंपली रोम डाउनलोड करके रख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे जी एप्स इंक्लूडेड इस रोम के अंदर में, तो आपको यहाँ पे अलग से करने की जरूरत नहीं है। और रिकवरी आप कोई भी यूज़ कर सकते हो इसके अंदर में, कोई दिक्कत नहीं, बस रिकवरी लेटेस्ट होनी चाहिए। उसके बाद आपको अपनी रिकवरी में चलना है। सिंपली रिकवरी पे आने के बाद सिंपली जा करके आपको वाइप पे जाना है, जैसे कि नॉर्मली आप जाते हो। और यहाँ पे Dalvik cache system vendor data पांचों को आपको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे स्वाइप टू वाइप इस तरीके से कर देना, जैसे कि नॉर्मली आप करते हो। तो यहाँ पे जो है आपको ये कर देना है। एंड ये होने के बाद सिंपली आपको अपने रोम को फ्लश कर लेना है अपने इंस्टॉल पे जा करके, तो जा करना है सिंपली और अपने रोम को सेलेक्ट करके फ्लश कर देना नॉर्मली जैसे कि आप फ्लश करते हो। थोड़ा सा वेट कर लेना है और रोम जब भी आपके यहाँ पे फ्लश हो जाए तो सिंपली वाइप कैच कर देना है। और एक चीज़ का भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, रोम फ्लश होने के बाद अगर आप नॉट इनक्रिप्टेड रोम से आए हो तभी जो है यहाँ पे रोम फ्लश करने के बाद रिबूट सिस्टम पे क्लिक करना, रिबूट कर देना। लेकिन अगर आप इंक्रिप्शन रोम से आए, इंक्रिप्टेड दिखा रहा है, तो सिंपली आपको यहाँ पे फॉर्मेट डाटा करना पड़ेगा। वाइप के अंदर आके फॉर्मेट पे आकर के यस लिख के फॉर्मेट करना पड़ेगा और फॉर्मेट करने के बाद ही आपको रिबूट करना है। इसलिए अपना डाटा सारा कॉपी कर लेना पहले ही अगर आप इंक्रिप्टेड हो। जैसे कि मैं नॉट इनक्रिप्टेड था तो मैं यहाँ पे विदाउट फॉर्मेट की डायरेक्ट रिबूट कर दे रहा हूँ। तो इस तरीके से आपको जो है रोम फ्लश कर लेना और यहाँ पे पाँच मिनट के अंदर आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगता, फर्स्ट बूट में पाँच मिनट के अंदर जो है ऑन हो जाता है। तो सिंपली अपना जो है यहाँ पे सेटअप कंप्लीट कर लेना, जैसे ही आपका फ़ोन ऑन हो जाए तो अपना जो है यहाँ पे सिंपली सेटअप कंप्लीट कर लेना। उसके बाद आपको जो प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन मिलेंगे तो आप यहाँ पे जो है देख सकते हो, ये सभी एप्लीकेशन है जो कि आपको इसके अंदर में प्री इंस्टॉल देखने को मिल जाते हैं। तो ये सभी एप्लीकेशन हमें यहाँ पे मिलने वाले हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पे गेम के बारे में। तो गेम की जो ग्राफिक है वो आपको सेम मिलेगी जैसे कि ज़्यादातर हमें मिलती है, स्मूथ पे हाई, बैलेंस पे हाई और एचडी पे हाई तक। तो हम यहाँ पे स्मूथ एंड हाई पे जो है खेलने वाले हैं और बात करेंगे इसकी परफॉर्मेंस किस तरीके से मिल जाती है। और यहाँ पे अगर हम बात करें इसकी गेमिंग के बारे में तो गेमिंग ज़रूर मुझे फर्स्ट यहाँ पे फर्स्ट बिल्ड के अंदर काफ़ी अच्छी लगी है। स्कोर भी अगर आप देखे हो तो वन लाख फिफ्टी फाइव थाउजेंड कम नहीं है फर्स्ट बिल्ड के अंदर में, नॉन ओ सी काफ़ी अच्छा स्कोर है। और यहाँ पे जो है ऐसे गेमिंग की भी अगर मैं बात करूँ तो गेमिंग भी जो है काफ़ी अच्छी इसके अंदर मिलने वाली है आपको फर्स्ट बिल्ड के अंदर में। यहाँ पे तो गेमिंग परफॉर्मेंस आपकी काफ़ी अच्छी है। रोम अगर आप पूरी वीडियो देख लो तो आपको सारी चीज़ों के बारे में पता भी चल गया होगा क्या कुछ यहाँ पे प्रॉब्लम से क्या नहीं है। हालांकि ज़्यादातर चीज़ें यहाँ पे आपकी काम ही कर रही है, बस वीडियो कॉल जैसे कि ये सभी चीज़ें अभी फिक्स नहीं है, तो ये चीज़ें आपकी फिक्स नहीं है। बाकी आपका कास्ट भी यहाँ पे वर्किंग मिल जाता है और ऐसे एनिमेशन के मामले में भी आपको जो है काफ़ी स्मूथ मिल जाता है। जैसे कि बताया कुछ कुछ एप्लीकेशन आप ओपन करोगे वहाँ पे थोड़े से लैग मिलेंगे, तो हल्का हल्का लैग करता है, उनमें भी हैवी लैग नहीं है, तो थोड़ा बहुत आपको ये चीज़ देखने को मिलेगा। लेकिन फिर भी अगर हम देखें तो रोम जो है काफ़ी अच्छी है फर्स्ट बिल्ड के अंदर में, मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छी रोम है फर्स्ट बिल्ड के अंदर में, काफ़ी अच्छा जो है यहाँ पे परफॉर्मेंस के साथ आपको ये मिल जाती है। तो बस यही था इसके वीडियो के अंदर में, और अगर कुछ पूछना होगा तो उसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं आराम से, और बाकी आपको बता देंगे। और टेलीग्राम का भी लिंक डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा, तो वहाँ पे भी ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो जब भी अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.